Hi guys, this is Vaibhav और आप सभी का स्वागत है adda247 के कवर स्टोरी में। दोस्तों आज हम बात करने वाले एक ऐसे रेसलर के बारे में जिन्होंने अपने रेफरी को पंच किया और इनको लाइफ टाइम के लिए बैन कर दिया गया। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि हम लोग डेली ये बात करते हैं भाई एक बारी क्लास को शेयर और लाइक वाइक का बटन और रेशियो मेंटेन रखिएगा, ठीक है। और जो नए दोस्त हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं, आपको यहाँ पे हेडलाइंस दिख रहा होगा कि रेसलर सत्येंद्र मलिक को ने पंच किया अपने रेफरी को, जिसमें तो commonwealth games 2022 का ट्रायल चल रहा था और इनको लाइफ टाइम के लिए बैन कर दिया। तो आइए दोस्तों बात करते हैं कि किसने इनको लाइफ टाइम के लिए बैन किया, सत्येंद्र मलिक के रेफरी का नाम क्या था और ये हो कहां रहा था इवेंट। दोस्तों ये सत्येंद्र मलिक, ठीक है, इन आ, जो इन्होंने इनको लाइफ टाइम के लिए बैन कर दिया, किसने बैन किया? Wrestling federation of India ने। Wrestling federation of India ने इनको लाइफ टाइम के लिए बैन किया फॉर हिटिंग रेफरी जगबीर सिंह। ये आप उनके रेफरी हैं जगबीर सिंह, आपको पिक्चर में दिख रहा होगा। ये इवे एक ये ट्रायल चल रहा था केडी जाधव, कहां पर? केडी जाधव हॉल में IGI stadium, Indira Gandhi international stadium में एक इवेंट चल रहा था, ट्रायल चल रहा था। उसी टाइम पर किसने, तो दोस्तों सत्येंद्र मलिक ने अपने रेफरी केडी जाधव को थप्पड़ मार दिया। इसी की रीजन की यही रीजन था इनको बैन करने के लिए, लाइफ टाइम इनको बैन कर दिया। किसने? तो दोस्तों wrestling federation of india ने। ये सारी बातें करेंगे, wrestling federation of india का हेडक्वार्टर कहां पर है, कौन प्रेसिडेंट है, कौन सेक्रेटरी है, ये सारी चीजें। उससे पहले दोस्तों आपको बता दें कि सत्येंद्र मलिक की बात करें, ये 125 किलोग्राम, ठीक है, 125 केजी वर्ग भार में क्या थे, ये कॉमनवेल्थ गेम में ट्रायल कर रहे थे, 120 केजी, ठीक है। और दोस्तों आपको बता दें, और इनके ऊपर Wrestling Federation of India ने प्रॉपर लाइफ टाइम के लिए क्या कर दिया, बैन लगा दिया इनके इस हरकत की वजह से। और तो और दोस्तों आपको बता दें कि आ, इसमें इस ट्रायल में किसका किसका नाम था जो बर्मिंघम, यानी कि इस बार का जो कॉमनवेल्थ गेम हो रहा है 2022 का, वो कहां पर हो रहा है? बर्मिंघम में। तो दोस्तों आपको बता दें रवि दहिया किस कितने केजी वर्ग भार में, 57, बजरंग पुनिया 65, नवीन 74, दीपक पुनिया 86, दीपक 97 KG and Mohit Dahiya 125 KG. We are selected to represent the country at the Birmingham, यानी कि ये लोग सेलेक्ट हुए हैं बर्मिंघम में देश को रिप्रेजेंट करने के लिए कुश्ती में। दोस्तों आपको यहां पे दिख रहा होगा commonwealth games 2022 will be held in Birmingham, ये बर्मिंघम में होने वाला है, यूके, यानी कि बर्मिंघम यूके में, फ्रॉम जुलाई 28 से अगस्त 8 तक। ये ये आपको याद रखना है। इसके ऊपर भी बात करेंगे हम कि commonwealth games कब कब होता है, इस बार का मोटो क्या है, ये सारी चीजें। तो आइए पहले हम बात करते हैं Wrestling Federation of India के बारे में। दोस्तों Wrestling Federation of India की बात करें, भारतीय कुश्ती संघ की बात करें, इसके प्रेसिडेंट कौन है? ब्रिज ब्रिज भूषण सरन सिंह। और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? न्यू दिल्ली में। दोस्तों एफिलिएटेड, ऐसे याद रखना, एफिलिएटेड, एफिलिएशन किससे है इसका? यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग से, यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग से, ग्लोबली यानी वर्ल्ड लेवल पर है और इसका एब्रीविएशन है डब्ल्यू एफ आई। इसके सेक्रेटरी कौन है? वी एन प्रसूद, जिन्होंने ये अनाउंस किया कि इनके ऊपर लाइफ टाइम के लिए बैन लगाया जा रहा है। तो दोस्तों ये आप देख सकते हो wrestling federation of india, इसी ने किसके ऊपर, मलिक के ऊपर एक जो 125 केजी वर्ग भार के लिए ट्रायल कर रहे थे commonwealth games 2022 के लिए, अपने रेफरी को थप्पड़ मारने के आ, वजह से इनको लाइफ टाइम के लिए बैन कर दिया गया। अब बात आती है दोस्तों यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग की। अब यहां पे बात आई है तो इसके बारे में भी अपडेट कर लेते हैं हम लोग। दोस्तों यूडब्ल्यूडब्ल्यू यानी क्या यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग की बात करें तो दोस्तों इसका फॉर्मेशन हुआ था 1912 में, यानी कि अभी कितने साल हो गए, 110 साल पहले। इसका हेडक्वार्टर तो कर्सियर सुरवैवी आउटसाइड ऑफ लुसाने, बस आपको इतना याद करना, लुसाने स्विट्जरलैंड में। किसका? यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग का। How many member in United World Wrestling, यानी कितने देश इसको, इस कितनी कंट्रियों के फेडरेशन इसको रिप्रेजेंट करते हैं या फिर कितने कंट्रियों के फेडरेशन को रिप्रेजेंट करता है। तो दोस्तों 176 राष्ट्रीय, यानी कि जैसे हमारे इंडिया का एक हो गया, श्रीलंका का एक हो गया, ठीक है, ऐसे मतलब कितने भी रेसलिंग फेडरेशन है उनको एक सौ छिहत्तर, वन सेवेंटी सिक्स पूरे वर्ल्ड में। और इसके प्रेसिडेंट कौन है दोस्तों? नेनाड लालोवी। कौन है? Nenad Lalovi, United World Wrestling के प्रेसिडेंट है, ठीक है। अब बात आती है दोस्तों commonwealth games की। यहां पे बात हो रही थी commonwealth games के ट्रायल की, तो यहां पे बात हो रही है कॉमनवेल्थ स्पोर्ट की। तो बात करें Commonwealth Games often referred to a friendly game is an international multi sport event involving athletes from the Commonwealth of Nations, यानी कि जितने राष्ट्रमंडल देश हैं उसके जो एथलीट होते हैं इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, मल्टी स्पोर्ट्स इवेंट होते हैं और एक फ्रेंडली गेम, फ्रेंडली गेम होता है, ठीक है। दोस्तों सबसे बड़ी बात आपने रेड कलर में देख रहे होंगे, the event was first held in 1930। सबसे यानी कि ये इवेंट सबसे पहली बारी किस ईयर में हुआ था? 1930 में। और दोस्तों एक्सेप्शन अगर बात करें तो 1942 और 1946 अगर हम छोड़ दें तो ये इवेंट हर यानी क्या होता है, ये दो साल छोड़ के, यानी कि पहला बार कब हुआ था? 1930 में, फर्स्ट टाइम 1920, 1930, ये आपको याद रखना फर्स्ट इवेंट हुआ था। और दोस्तों ये कितने साल पर होता है? एवरी 4 इयर्स, यानी हर 4 साल पर होता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना हर 4 साल पे 42-46 को छोड़ के, और पहली बारी कब इवेंट हुआ था? 1930 में, ठीक है। अच्छा दोस्तों बात आती है 2022 के बर्मिंघम इवेंट की, यानी कि जो बर्मिंघम में हो रहा है commonwealth games 2022, तो आपको पता होना चाहिए 2018 यानी कि 4 साल पहले, तो 2018 वाला वेन्यू कहां पे था गाइस? 2018 वाला वेन्यू कहां पे था कॉमनवेल्थ का, ये आपको जवाब देना है। अच्छा चलो 22, भाई 22 वाला है तो आपको पता होना चाहिए 26 वाला वेन्यू कहां पर होगा, तो ये क्वेश्चन तो आपको जवाब देने हैं, ये आपके लिए क्वेश्चन है।
ठीक है दोस्तों, इसका मोटो क्या है? 2022 commonwealth games का मोटो क्या है? तो गाइस इसका मोटो है गेम्स फॉर एवरीवन। ठीक है, ये मोटो है, यानी कि जो कह सकते हैं हम लोग एक स्लोगन जो कह लो या फिर मोटो बेहतर होगा मोटो कहना। Host city Birmingham England, motto ये है। नेशनल कितने राष्ट्र इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं? 72 जो अनुमानित है। एथलीट कितने पार्टिसिपेट कर रहे हैं? पांच हजार चौवन, 5054। और कितने इवेंट हो गए? 283, 20 स्पोर्ट्स, यानी कि 20 स्पोर्ट्स, 20 खेल होगा, दो सौ तिरासी इसके इवेंट होंगे। ठीक है, ये याद रखना आप लोगों ने। अच्छा गाइस, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे महत्वपूर्ण आपके आने वाले एग्जाम के लिए बर्मिंघम 2022 जो कॉमनवेल्थ गेम हो रहा है, इसका मैस्कट, इसका शुभंकर क्या है? तो दोस्तों इसका शुभंकर है पेरी। तो ऐसे लिखा होता मीत पेरी पेरी, मीत पेरी पेरी, कहीं कहीं ऐसे भी लिखा होता है मीत पेरी पेरी। तो दोस्तों पेरी आपको याद करना, पेरी इज द जो ऑफिशियल मैस्कट है कॉमनवेल्थ गेम 2022 जो बर्मिंघम में हो रहा है। दोस्तों एक बुल है, एक बैल है, ठीक है, जो पैच वर्क किया गया मल्टी कलर्ड हेक्सागॉन्स। आपने देख रहे होंगे मल्टी कलर हेक्सागॉन्स, यहां पर आपको ये दिख रहा होगा, ये सब मल्टी कलर हेक्सागॉन्स है। तो इसका पैच है, तो यहां पर यही है पेरी। दोस्तों ये बनाई है 10 साल की बच्ची ने, एक इवेंट हुआ था, ठीक है, उसी के थ्रू डिजिटल एक वर्चुअल इवेंट हुआ था, इसी वर्चुअल इवेंट से इसको चूज किया गया, किसको? पेरी को। ठीक है, तो आपको याद करना, मैटर ये नहीं करता किसने बनाया, बशर्ते ये याद रखना है कि इसका मैस्कट क्या है, तो पेरी है। ठीक है, और दोस्तों सबसे बड़ी बात जो सबसे महत्वपूर्ण और इंपॉर्टेंट है क्या है, इसका लोगो। दोस्तों creating a unique B shape, अगर हम देखें तो ये बी बना हुआ कुछ यूनिक तरीके से, ये बी मतलब Birmingham. Logo has been formed by visually connected communities from the from 10 key locations. ये 10 इंपॉर्टेंट लोकेशंस हैं जहां पर बर्मिंघम में गेम होगा, तो अलग-अलग इवेंट्स होंगे जहां जहां पर, तो उस रीजन के क्या है, ये की है, इसको लिंक कर रहा है। सपोज that यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, कुछ इस तरह से, तो बी बना हुआ एक यूनिक तरीके से। ठीक है दोस्तों, एक Commonwealth game officially known as Commonwealth Games and commonly known as Birmingham 2022. It is an international multi-sport event for the members of the Commonwealth, यानी कि जो राष्ट्रमंडल देश है उनके लिए इवेंट है। That is scheduled to be held in Birmingham, England from 28 July to 8 August, यानी कि 28 जुलाई से 8 अगस्त के बीच में इवेंट होगा। Birmingham was the announced as host 21st of December 2017, यानी कि ये इवेंट 2017 में ही बता दिया गया था कि ये इवेंट बर्मिंघम में होगा, 21 दिसंबर को ही अनाउंस कर दिया गया था।
मार्किंग इंग्लैंड थर्ड टाइम, यानी कि दोस्तों इंग्लैंड तीसरी बार क्या होस्ट कर रहा है commonwealth games को। और दोस्तों आपको बता दें पहला कि पहली बार कब हुआ था, लंदन में हुआ था 1934 में, जिस साल आरबीआई एक्ट पास हुआ था, याद रखना कुछ ऐसे, लंदन में सबसे पहला बार। और दोस्तों मैनचेस्टर 2002 में हुआ था और तीसरी बार हो रहा है 2022 बर्मिंघम में। तो दोस्तों ये आपको याद रखना है। सो ये रहे दोस्तों आज के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपके आने वाले एग्जाम के रिगार्डिंग महत्वपूर्ण भी है और आपको पता भी होने चाहिए। सो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये सेशन मजेदार लगा होगा। तो भाई आप ये सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और जो नए दोस्त हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि लाइव नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों आपसे क्वेश्चन ये है कि जो इवेंट हो रहा है कॉमनवेल्थ का, ठीक है, कॉमनवेल्थ का जो इवेंट हो रहा है ये कितने नंबर का इवेंट है, कौन सा संस्करण है, ये आपको जवाब देना है। मैस्कट तो आपको पता ही है, इसका मोटो क्या है। दोस्तों तीसरा पॉइंट क्या है कि 2026 का वेन्यू कहां होगा, भाई चार साल पर होता है तो 2026 का वेन्यू कहां होगा। दोस्तों 2018 का कॉमनवेल्थ कहां पर हुआ था, ठीक है, ये भी आपको बताना है। एंड गाइस आपको बताना है wrestling federation of india का प्रेसिडेंट कौन है, ठीक है। आपको जवाब कमेंट सेक्शन में आना चाहिए। और आपने जैसा बोला था कि सेशन थोड़ा छोटा रखना, तो आज छोटा है, कोशिश करेंगे और टू द पॉइंट इंपॉर्टेंट, लेकिन मेरे को जो जो इंपॉर्टेंट लगा वो हम आपसे डिस्कस किए। तो दोस्तों आज के लिए फिलहाल इतना ही, तब तक के लिए हम आपसे विदा लेते हैं, अपनी वाणी को विराम देते हैं। नमस्कार दोस्तों, और अब एक बार फिर से वेरी वेरी गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, हर हर महादेव, राधे राधे दोस्तों, हैव ए ग्रेट डे। और दोस्तों डेली जुड़ना ना भूलिए सुबह पांच बजे ऐसे ही इंटरेस्टिंग और मजेदार टॉपिक के साथ और ज्ञान से भरा हुआ टॉपिक जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। थैंक यू दोस्तों, बाय, टेक केयर।